हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता। Shweta's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी शाही टुकड़ा जो बहुत ही जल्दी बन जाता है, बहुत ही इजी है इसे बनाना और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आता है। चलिए इसकी रेसिपी जान लेते हैं।
Shahi tukda ब्रेड की एक सिंपल सी डिश है जो बनाने में भी आसान और खाने में लाजवाब। ये थ्री स्टेप में तैयार होता है। ये शाही टुकड़ा मुंह में घुल जाने वाली रस से भरी मलाई में डूबी हुई, बोलते बोलते ही मुंह में पानी आ रहा है गाइस। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। शाही टुकड़ा के लिए पहले रबड़ी तैयार कर लेते हैं। चलिए रबड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इसे ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए पहले रबड़ी तैयार कर लेते हैं। ये एक लीटर दूध है। मिल्क में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। अब गैस का फ्लेम मीडियम रख लें। ये एक लीटर फुल क्रीम मिल्क है। मिल्क गाढ़ा वाला ही रखें तो ये जल्दी इसकी रबड़ी तैयार हो जाती है। मिल्क की कंसिस्टेंसी गाढ़ी होनी स्टार्ट हो गई है। दूध गाढ़ा करते समय बर्तन के साइड में ये क्रीम लग जाता है, इसे निकालते हुए गाढ़ा करें। निकाल कर इसे मिल्क में ही मिक्स कर दें तो ये मिल्क जल्दी ही गाढ़ा हो जाता है। मिल्क गाढ़ा हो गया है, रबड़ी मेरा तैयार है। ये रबड़ी मैं बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखी हूँ, मुझे इसी तरह का इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए। अब इसमें मैं एक चम्मच इलायची पाउडर ऐड करूँगी और इसमें एक चुटकी केसर डाली हूँ। आप अपने मनपसंद किसी भी फ्लेवर को ऐड कर सकते हैं। बहुत लोग इसमें गुलाब जल डालते हैं, केवड़ा के वाटर डालते हैं। आप अपने मनपसंद कोई भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं। यदि मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें शुगर ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें शुगर नहीं डाल रही हूँ। ब्रेड को शुगर सिरप में ही डिप करना है। आप चाहें तो रबड़ी में एक से दो चम्मच शुगर डाल सकते हैं। ये रबड़ी तैयार है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब चलिए शुगर सिरप तैयार कर लेते हैं। उसके लिए एक पैन लेंगे और उसमें इस कप से एक कप शुगर डालेंगे और उसमें इसी कप से एक कप पानी ऐड करेंगे। लो फ्लेम में चीनी को पानी में घुलने तक पका लेते हैं। स्टर करते हुए शुगर सिरप तैयार करें। चीनी देखिए धीरे धीरे पानी में घुलना स्टार्ट हो गया है। ये शाही टुकड़ा किसी भी Festival में आप बना सकते हैं। ये पार्टी के लिए भी बेस्ट है, किसी भी पार्टी में ये बना सकते हैं। और बर्थडे पार्टी में तो स्पेशली बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा ये, और ये झटपट बन जाने वाली रेसिपी है।
शुगर सिरप में उबाल आ गया है। शुगर पानी में पूरी तरह घुल चुका है। इसे और एक मिनट के लिए पका लेंगे। शुगर सिरप की कंसिस्टेंसी एक तार जैसी चाहिए मुझे। इसे चेक करने के लिए चम्मच में थोड़ा सा शुगर सिरप लेंगे और दो उंगलियों से चेक करेंगे। देखिए, ये एक तार बन रही है। ये शुगर सिरप परफेक्ट बनी है। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ मैं ब्रेड के पाँच स्लाइसेस ली हूँ। आप इसे मनपसंद शेप में काट सकते हैं, चाहे तो इसका आउटर पार्ट काट कर निकाल सकते हैं, मैं नहीं काट रही हूँ। और इसका मैं ट्रायंगल शेप में कट कर ले रही हूँ। मैं यहाँ सैंडविच ब्रेड ले रही हूँ। आप चाहे तो कोई भी ब्रेड ले सकते हैं जो मार्केट में अवेलेबल हो। आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। मैंने सारे ब्रेड स्लाइसेस को ट्रायंगल शेप में काट लिया है। अब ब्रेड स्लाइसेस को डीप फ्राई करूँगी। उसके लिए एक कढ़ाई में मैंने घी डाल लिया है। आप चाहे तो इसमें रिफाइंड में भी इसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन घी से बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। घी को हाई फ्लेम में गर्म कर लें। देखिए, घी धीरे-धीरे हीट होना स्टार्ट हो गया है। घी हमारा पूरी तरह से मेल्ट हो गया है और ये अच्छा खासा गर्म हो गया है। अब एक एक पीस करके ब्रेड स्लाइसेस को उसमें डालिए और चिमटे की हेल्प से इसे अलट पलट कर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लें। ब्रेड को मैंने हाई फ्लेम में ही फ्राई किया है और जितने पैन में जगह हो उतना आप ब्रेड स्लाइसेस को डालकर फ्राई कर सकते हैं। ब्रेड को चाहे तो आप बेक भी कर सकते हैं या फिर घी लगाकर इसे पैन में सेक भी सकते हैं। देखिए, ब्रेड का कलर चेंज हो गया है, कितना अच्छा लग रहा है ये कलर। ये कलर डीप हो गया है। अब इसे घी से बाहर निकाल लेंगे। ब्रेड को फ्राई करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, ये झटपट हो जाता है। सारे ब्रेड के स्लाइसेस को इसी तरह फ्राई करके निकाल लें।
सारे ब्रेड के स्लाइसेस फ्राई हो चुके हैं। अब इसे शुगर सिरप में डिप करूँगी। शुगर सिरप को वार्म ही रखना है ताकि ब्रेड में शुगर सिरप अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। अब शुगर सिरप में एक एक करके ब्रेड को डिप करेंगे दो से तीन सेकंड के लिए, ताकि ब्रेड में शुगर सिरप अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। सारे ब्रेड स्लाइसेस को इसी तरह शुगर सिरप में डिप करके रख लें। इस ब्रेड स्लाइस को इस तरह से भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है, लेकिन इसमें अगर रबड़ी डाल दिया जाए तो इसका टेस्ट दुगना हो जाता है। सारे ब्रेड स्लाइसेस शुगर सिरप में डिप हो चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। सर्विंग प्लेट में सारे ब्रेड स्लाइसेस को रख दी हूँ। अब इसमें डालूंगी जो रबड़ी हमने तैयार करके रखा था। इसे चम्मच में थोड़ा-थोड़ा उठाएं और ब्रेड के ऊपर डालते जाएं। रबड़ी ठंडी होने पे थिक भी हो गई है।
देखिए ये शाही टुकड़ा हमारा तैयार है। ये कितना अच्छा लग रहा है, ये खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट है। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने मनपसंद डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ी सी काजू, आमंड्स और पिस्ता को काट ली हूँ और इसके ऊपर अब डाल दूँगी। ये ऑप्शनल है। ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल हो चुका है, ये खाने के लिए तैयार है। देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है। मैं इसी तरह कुछ और नए रेसिपीज़ लाती रहूँगी आप लोगों के लिए। उसके लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करें नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thank you.